हेलो दोस्तों आज मैं आपको मेरे लड़ू गोपाल जी के कुछ कपड़े दिखाने वाली हूँ अगर आपको मेरे ये कपड़े पसंद आए तो प्लीज चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करिएगा ये देखिए ये बहुत ही सुन्दर मैंने बनाई हूँ आगे की वीडियो में मैं आपको ये सब बनाना जरूर सिखाऊंगी एक ड्रेस ये है मेरे कान हजी की ये सारी ड्रेसों को मैंने ही बनाया है और ये सारी ड्रेसे मैं आपको एक एक वीडियो में बनाना जरूर बताऊंगी इस प्रकार घर पर ही सुन्दर सुन्दर ड्रेस बनाकर हम अपने कान हजी को तयार कर सकते हैं मार्केट से इतनी महंगी महंगी ड्रेस हम खरीत के लाते हैं और वो कुछी दिनों में खराब हो जाती है पर इस तरीके से फेब्रिक से हम घर पर ही बहुत सुन्दर ता और मजबूती के साथ हमाई कान हजी के लिए कपड़े बना सकते हैं यह देखिए यह ड्रेस में बहुत ही जादा पसंद है और इसमें मेरे कान हजी बहुत सुन्दर लगते हैं यलो ड्रेस में एक ड्रेस यह है इसमें मैंने बीच बीच में मोती लगाया है और यह यलो कलर की बहुत ही सिंपल ड्रेस है सिंपल ड्रेसों में हम इस प्रकार से इस्टोन लगा कर भी ड्रेस की सुन्दरता को बढ़ा सकते हैं मेरे पास जितनी भी कान हजी की ड्रेस है वो मेरे खुद के हातों से ही बनाई हुई है और इनके मैंने मुकुट भी बनाए है वह मैं अभी आपको आगे दिखाऊंगी एक यह ड्रेस है ब्लू कलर पर इसका लूग भी बहुत अच्छा आता है इस टाइप से और यह किये है बहुत ही सिंपल ट्रेस ही यह और यह देखिए एक औरेंज कलर में इस प्रकार से हम नेट का फेवरिक लाके घर पर ही अपने कान हजी के लिए बहुत सुंदर सुंदर डिजाइन वाली ड्रेस तैयार कर सकते हैं यह देखिए ड्रेस का लोग भी बहुत अच्छा आता है एक यह ड्रेस से सिंपल सी और एक यह ड्रेस है मेरी कान हजी की ग्रीन कलर पे मेरे पास कुछ उनी ड्रेस भी है जो मैंने अपने हाथों से बनाई थी उनी ट्रेस की तो मुझे ज़्यादा जरुवत पड़ती नहीं है यह ऐसी सिंपल सिंपल मैंने घर पे बचे हुए उन से बना लिया था तो दोस्तों मैं अब आपको दिखाती हूं मुकुट यह देखिए सुन्दर सुन्दर मुकुट इनको मैंने बिना भकरम के खुद अपने हाथों से बनाया है यह देखिए मेरे कानाची पहुत छोटे है यह मुझे बहुती छोटी छोटी पगड़ी बनाना पड़ता हुर्ण के लिए ये रही ये गोल्डन कलर में ये ब्लू कलर की पगड़ी है ये ब्लैक कलर पे है एक ये रही ये मैंने मार्केट से खरीदा था इसको ये ग्रीन कलर की पगड़ी है मैं जब भी अपने कानची को तयार करती हूँ तुनको मेचिंग मेचिंग ही पगड़ियां और ड्रेस पहनाती हूँ ये एक पिंक कलर में है ये फ्रोजी कलर की ये यलो कलर में पगड़ी बहुत ही सिंपल सिंपल पगड़ियां है इनको ये सानी से बन जाती है पांच इनोट में बनके रेडी हो जाती है ये देखिये वाइट कलर की पगड़ी है यह देखिए यह सिंपल इसमें मैंने स्टोन भी नहीं लगाया है पर फिर भी इसका लुक अच्छा आता है अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करिएगा थैंक यू फॉर वाचिंग मैं चैनल नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको लड्डू कोपाल जी की पगड़ी और उनकी ड्रेस बनाना जरूर बताऊंगी यह वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा इसलिए मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको बना लड़ू कुपाल जी कपड़ी बनाना जरूर सिखाऊंगी थैंक